हेलो civil इंजीनियर्स, मैं राहुल कोहली आपका स्वागत करता हूँ reinforce के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों आज का जो टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, जो कि होने जा रहा है Soil Bearing Capacity के ऊपर। मतलब कि Soil की जो Bearing Capacity है, जिसको हम Safe Bearing Capacity के नाम से भी जानते हैं, वो हम साइट पर किस तरीके से निकाल सकते हैं। आज हम एक मेथड देखेंगे जो हम ऑन साइट पर कर सकते हैं और उससे ये पता चल जाएगा कि हमारी जो Bearing Capacity है Soil की वो कितनी सेफ है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों साइट पर जो हम मेथड इस्तेमाल करते हैं अपनी Safe Bearing Capacity निकालने के लिए, वो होता है हमारा Drop Weight Method. ठीक है, जैसे कि आप सामने देख रहे होंगे एक इस इमेज में, हमको करना क्या है कि एक हमें क्यूब लेना है, जो भी आपका कंक्रीट का क्यूब होता है, जैसे कि कंक्रीट का क्यूब का जो साइज होता है वो होता है डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ का, डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ, मतलब कि लेंथ विड्थ उसकी डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ होनी चाहिए। हम एक क्यूब लेंगे, उसको क्या करेंगे हम, आपका जो भी साइट है उस पर जो आपकी एक्सकेवेशन की पिट है वहां से हम उसको फ्री फॉल कर देंगे, मतलब कि नीचे फेंक देंगे। तो जितना पार्ट मिट्टी में धंस जाएगा, ठीक है, जितना पार्ट मिट्टी में धंस जाएगा उसकी हमें कैलकुलेशन लेनी है कि वो कितना नीचे धंसा है, मतलब कि 100 एम एम धंसा है कि 200 एम एम धंसा है कि 20 एम एम धंसा है। ठीक है दोस्तों, तो उसकी हमें रीडिंग लेनी होती है कि वो कितना नीचे धंसा है। ठीक है, तो उसकी रीडिंग लेने के बाद हमें क्या करना पड़ेगा कि ये रीडिंग लेने के बाद हमें कुछ फॉर्मूलेज अप्लाई करने होंगे जिससे कि हम अपनी Safe Bearing Capacity निकाल सकते हैं। आप समझ ही गए होंगे कि किस तरीके से इस मेथड को अप्लाई करना है। ठीक है, आपकी जो भी एक्सकेवेशन की पिट होगी उसमें आप अपना कंक्रीट का क्यूब फेंकिए और जितना कंक्रीट का क्यूब नीचे धंस जाएगा उसकी रीडिंग नोट कर लीजिए कि वो 20 एम एम है कि 10 एम एम है। ठीक है, देखिए Safe Bearing Capacity निकालने के लिए हमारे पास दो फॉर्मूले लगते हैं, जो कि होता है R is equal to W into H divided by D. ठीक है, आर मतलब क्या है दोस्तों, रेसिस्टेंस ऑफ Soil. ठीक है, W मतलब वेट ऑफ क्यूब, एच मतलब हाइट ऑफ फॉल और D मतलब एवरेज डेप्थ ऑफ इंप्रेशन। ठीक है, इसके बाद हमें एक फॉर्मूला और चाहिए होगा जो कि हमें SBC चेक करने के लिए यूज होगा, वो होगा आपका R डिवाइडेड बाय A और Factor of Safety. ठीक है, आर हमारा ऊपर से निकल जाएगा जो कि क्या होगा हमारा रेजिस्टेंस ऑफ Soil, ए मतलब कॉन्टैक्ट एरिया और FOS मतलब Factor of Safety. ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको दिखाया था, देखिए दोस्तों आपको सामने मैंने एक डायग्राम शो कर दिया है। देखिए आपको क्यूब नीचे फेंकना है और नीचे की जो रीडिंग आएगी, मतलब कि मिट्टी कितनी नीचे धसी हुई है, कि जो आपको कंक्रीट क्यूब है वो आपका कितना नीचे मिट्टी में धस गया है, उसकी अगर आप रीडिंग लेंगे तो मैंने यहाँ पर एक एग्जांपल के तौर पर 20 एम एम की थिकनेस ली हुई है, जो हमारा कंक्रीट का क्यूब है वो 20 एम एम नीचे धस चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम इस रीडिंग को नोट करें, जो आपका कंक्रीट का क्यूब है एक तो आपका डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ का आता है, मैंने यहाँ पर दो सौ बाई दो सौ का लिया है। ठीक है, तो दो सौ बाई दो सौ का हम क्या करेंगे, 200 बाय 200 का एक यहाँ पर पूरा ले लेंगे जो उसका हमें वेट निकालना है 200 बाय 200 बाय 200, ठीक है। इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा ये 0.2, 0.2, 0.20, ठीक है, इंटू हमारी कॉन्क्रीट का जो डेंसिटी होता है वो कितना होता है 2400 केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है दोस्तों। तो इसको भी ले लेंगे क्योंकि हमें वेट निकालना है, ठीक है। अब हमने क्या किया है, दो मीटर हाइट से क्यूब को नीचे फेंका है, ठीक है, तो यहाँ पर आपकी हाइट आ जाएगी। और D मतलब क्या है दोस्तों, जो आपका ये नीचे डेप्थ आया है, ठीक है, जो आपकी मिट्टी नीचे धस गई है, कितनी मिट्टी नीचे धसी है, तो वो आपकी 20 एम एम आई है, तो मैंने यहाँ पर इसको 0.02 मीटर लिख दिया है, ठीक है। 20 एम एम को अगर आप मीटर में कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका यहाँ पर ये निकल जाएगा, ठीक है। तो जो आपका आंसर आएगा वो आएगा 1920 केजी, ठीक है। और आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर मीटर क्यूब है, तो यहाँ पर क्या होगा, मीटर टू मीटर सारा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तीन मीटर यहाँ पर है और तीन मीटर यहाँ पर है, ठीक। तो ये आपका केजी में आपका आंसर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये केजी में आंसर निकलने का मकसद क्या आया कि जो हमारा आर है, रेजिस्टेंस ऑफ soil हमारा इतना निकल गया है, ठीक है। इसके बाद हमें क्या है, Soil Bearing Capacity निकालनी है, मतलब Safe Bearing Capacity निकालनी है अपनी soil की, ठीक है। तो वो कैसे निकलेगी, Safe Bearing Capacity निकालने के लिए हमारे पास आर जो हमने अभी निकाला है, ठीक है, आर डिवाइडेड बाय ए और Factor of Safety, ठीक है। तो आर जो हमने निकाला था वो क्या था, 1920 केजी आया था, ठीक है, 1920 केजी यहाँ पर हमारा आ गया है, ठीक है। अब देखिए ये 0.2, 0.2 क्या है, जो हमारा क्यूब का एरिया था, ठीक है, जो भी हमारी मिट्टी की कैलकुलेशन होती है, मतलब जो भी हमारा कैलकुलेशन होती है वो मीटर स्क्वायर में होती है, ठीक है। तो हमारा जो मीटर स्क्वायर में आएगा तो हमें दो ही डायमेंशन लेनी पड़ेगी। तो दो डायमेंशन हमारी क्या है, जो हमारा क्यूब का साइज है वो कितना है, 200 बाय 200 का, तो हमने 200 बाय 200 यहाँ पर लिख लिया है, ठीक है। और दो हमारा क्या है, टू मतलब Factor of Safety. जब भी आपने बीटेक में आपने पढ़ा होगा Factor of Safety जितना भी पढ़ा होगा, तो वहां पर आपने देखा होगा कि टू थ्री के समथिंग कुछ भी ले सकते हैं, तो हमने यहाँ पर दो रख दिए, ठीक है। जब इसका पूरा कैलकुलेशन हम निकालेंगे तो अड़तीस सौ चालीस के जी मीटर स्क्वायर आपका ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो ये क्या है दोस्तों, ये आपकी Safe Bearing Capacity है। अब मान लीजिए कोई आपको वहां पर फुटिंग लगानी है दो बाई दो की या फिर कितनी भी, तो वहां पर आप इतना लोड कम से कम डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी क्या है, Safe Bearing Capacity है, इतनी कैपेसिटी तक कम से कम वो फुटिंग झेल सकती है, ठीक है। तो ये आपकी क्या निकल गई दोस्तों, Safe Bearing Capacity, जो हमने कौन से मेथड से अप्लाई की है, ये आपने Drop Weight Method से अप्लाई की है, ठीक है। ये हम ऑन साइट पर भी कर सकते हैं, ठीक है। सो दोस्तों आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा कि हम साइट पर किस तरीके से अपनी Safe Bearing Capacity निकाल सकते हैं। I hope आप लोगों को आज का सेशन समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है अगर हमें SBC नहीं दी हुई है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आप लोगों को अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। और दोस्तों बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हमारी जितनी भी इंफॉर्मेशन वाली वीडियोस आती है वो आप तक पहुंच जाए। Thank you so much दोस्तों।